नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का नब्बे दशमलव चार सीएमएस कम्युनिटी रेडियो पर। जी हाँ दोस्तों, कार्यक्रम शुरू हो चुका है आपका अपना सजीव फोन सेहत की बात डॉक्टर के साथ। और आज का ये हमारा जो सजीव फोन इन कार्यक्रम है ना, वो बेहद खास है। पूछिए क्यों? सोचिए सोचिए। इसीलिए खास है क्योंकि काफी समय से आप हमें बताते आ रहे हैं कि आपके चहीते डॉक्टर को हम इस कार्यक्रम में बुलाएँ। इशारा समझ गए ना आप? कौन से हैं आपके चहीते डॉक्टर जिसको कि हमारे सभी श्रोतागण बेहद पसंद करते हैं और उनसे बात करना चाहते हैं। कभी-कभी हमें कहते हैं कि हमें उनसे मिलना भी है। तो देखिए, आपके पसंदीदा डॉक्टर और आप ही की मांग पर हम लेकर आ चुके हैं फिर से डॉक्टर उमंग खन्ना के साथ आज का हमारा ये सजीव फोन इन कार्यक्रम सेहत की बात डॉक्टर के साथ। लेकिन डॉक्टर उमंग खन्ना जी से मिलने से पहले, उनसे बात करने से पहले आप नोट कर लीजिए हमारे इस कार्यक्रम में शिरकत करने के लिए नंबर। नंबर है शून्य पाँच दो दो, पहले लखनऊ का कोड मिलाइएगा क्योंकि मोबाइल से पहले नंबर ये मिलाते समय लखनऊ का कोड शून्य पाँच दो दो मिलाइएगा। उसके बाद डायल कीजिएगा चार सौ ग्यारह तैंतीस इक्यावन चार एक एक तीन तीन पाँच एक। आप सभी को बारह वफात की बहुत सारी शुभकामनाएँ। साथ ही साथ दो दिन बाद है वर्ल्ड निमोनिया डे, उसके बारे में भी हम बहुत सारी बातें करेंगे। बहुत सारे लोग डेंगू, टाइफाइड से भी जूझ रहे होंगे, उसके बारे में भी बात करेंगे क्योंकि डॉक्टर उमंग खन्ना जी तो एक समुंदर की भांति है। जो भी हम चाहें देखिए उनके पास उसका इलाज झटपट तैयार मिलता है। तो डॉक्टर उमंग खन्ना, हमारे जितने भी श्रोतागण हमसे बात करते हैं ना, वो कहते हैं डॉक्टर साहब उमंग खन्ना जी को आप कब बुलाएँगे। तो हम जानते हैं आपकी भी काफी व्यस्तता है और काफी समय के बाद एक बार फिर हम आपके साथ ये प्रोग्राम कर रहे हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है नब्बे दशमलव चार सीएमएस कम्युनिटी रेडियो के सजीव फोन इन कार्यक्रम सेहत की बात डॉक्टर के साथ में।
धन्यवाद मैम, धन्यवाद C M S, C M S community radio का 90.4 मेगाहर्ट्ज़। यह वो चैनल है जिसको जो अप, हमारे दिल के करीब है, इसलिए आप जब भी बुलाती हैं हम लोग आतुर रहते हैं आने के लिए, क्योंकि ये स्वास्थ्य की बात का एक बड़ा अनूठा चैनल है जिसमें कि ये टीआरपी ना होके आदरणीय श्री जगदीश गांधी जी के माध्यम से सामान्य जनता तक हर विषय की बढ़िया जानकारी पहुँच रही है।
एक कॉलर एक कॉलर अभी से ही जुड़ने जा रहे हैं।
जी।
हेलो, Hello Hello,
hello. hello doctor साहब और मैम को भी नमस्कार।
नमस्कार।
और सभी त्योहार को और गुरु नानक जयंती और कार्तिक पूर्णिमा की हार्दिक शुभकामनाएँ।
दो दिन बाद है। जी जी, बहुत बहुत शुभकामनाएँ आपको भी। नंबर, नाम बता दीजिए अपना।
हमारा नाम श्रीपाल नूरपुर बेटा से बोल रहे हैं।
श्रीपाल जी नूरपुर बेहटा से बोल रहे हैं। श्रीपाल जी, क्या कहना चाहेंगे डॉक्टर साहब को?
डॉक्टर साहब को हम धन्यवाद देना चाहते हैं कि ये दोबारा आ चुके हैं आज प्रोग्राम में और इससे हम लोगों को बहुत शिक्षा मिलती है।
जी जी, बहुत शिक्षा मिलती है। चलिए, thank you, thank you so much.
जी स्वास्थ्य के बारे में जो बताते हैं डॉक्टर साहब बहुत बढ़िया बताते हैं।
जी बिल्कुल।
और हम लोग तो खेत में धान निकाल रहे हैं खेत से।
अच्छा,
वहीं पे बाजा बज रहा वहीं पे सुन रहे हैं।
खेत में है ये।
धन्यवाद श्रीपाल जी।
जी जी।
आज जैसा कि मैडम का आदेश हुआ है हमें एफएम में, हम आपको जाड़े में होने वाले diseases, dengue, world pneumonia day आ रहा है निमोनिया के विषय में, और आपको ये तमाम जो विंटर्स में बीमारियाँ होती हैं इसके विषय में आपको जानकारी देते हैं, जिसमें टाइफाइड भी शामिल है।
जी जी।
जी, सर्दियों में बहुत सारी जो चीज़ें होती हैं।
जी जी जी।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद। आप खेत खलिहान में ऐसे ही गुनगुनाते रहिए, सुनते रहिए।
बाय।
और बहुत अच्छा लगा कि खेत में भी ये बाजा इन्होंने बताया, खेत में भी ये ले करके अपने साथ रेडियो जाए हैं, गए हैं और सुन रहे हैं अपना खेती का काम करते हुए। अच्छा लगता है। तो बाकी श्रोता भी जुड़े शून्य पाँच दो दो चार सौ ग्यारह तैंतीस इक्यावन पर। आ, सबसे पहले तो ये सर्दियों में जो रोग होते हैं उसके बारे में हम जानना चाहेंगे आपसे। क्या क्या रोग होते हैं जनरली आपके पास, कैसे कैसे आ, जो मरीज आते हैं?
जी, सर्दियों में देखिए आप लोग इस बात से इत्तेफाक रखेंगे, सबसे नज़ला, जुकाम, खांसी, बुखार।
बिल्कुल।
मौसम जैसे ही बदलता है, यह गले से एक वायरल फीवर शुरू होता है और वो गले में खराश से शुरू होता है और आपके साथ ये फिर थोड़ा सा उग्र रूप लेता जाता है, जो चार से पाँच दिन आपको जो है वो बेड रेस्ट पे मजबूर कर देता है।
ऐसा क्या हो जाता है हमसे, मतलब क्या गलती हो जाती है जनरली कि ये रोग आ ही जाते हैं? इम्यूनिटी वीक होती है या क्या चीज़ हो जाती है?
निश्चित रूप से मैम, निश्चित रूप से इम्यूनिटी वीक होती है और इम्यूनिटी वीक होती है तो जो पैथोजेंस होते हैं, जो फेवरेबल वेदर अपने पाते हैं, एक अनुकूल मौसम पाते हैं, तो वो उसमें आपको इन्फेक्ट कर देते हैं। और जब इन्फेक्ट करते हैं तो आपका इम्यून सिस्टम जो है उसके खिलाफ रिएक्शन प्रोड्यूस करता है, एंटीबॉडी बनाता है। वो एंटीबॉडी जो है जब उस प्रतिरोधक क्षमता के रूप में लड़ते हैं तो आपके ये जकड़न, खांसी, म्यूकस, ये सारी चीज़ें सिक्रीट होने लगती हैं।
जी आ जाते हैं। एक और कॉलर जुड़े हमारे साथ। हेलो,
हेलो मैम नमस्ते।
बहुत बहुत स्वागत है आपका, अपना नाम बताइए।
मैं तुलसा बोल रही हूँ मैम।
जी तुलसा जी, स्वागत है आपका। और डॉक्टर उमंग खन्ना जी है हमारे साथ, कुछ कहना चाहेंगे उनसे?
मुझे तो मुझे तो बहुत खुशी है मैम और मुझे तो पता पहले ही चल गया था।
जी।
और मुझे बहुत अच्छा लगा कि अपने सर है जो अपने स्टूडियो पे आए, ऑफ़िस में आए, बहुत खुशी हुई और उनसे सारी बातें सीखने को, जानने को मिलेंगी और वो बताएँगे तो हम लोग उसी हिसाब से चलेंगे।
जी।
और मैम सबसे पहले जो मैं ये बात कहती हूँ, जो बहुत दिन से कहना चाहती थी कि आपसे कि बुलाइए बुलाइए, आज वो दिन आ ही गया। तो मैं सबसे पहले ये बताऊँगी कि जो मेरे सर ने मुझे कान के लिए दवा बताई थी, उसको मैंने एक ही बार ली थी मैम और मेरा कान ठीक हो गया। इसके लिए मैं उन्हें सौ बार धन्यवाद करूँगी तो कम है और बहुत अच्छे
धन्यवाद मैडम, ये सीएमएस कम्युनिटी रेडियो का है, आपका बहुत बहुत आभार। लेकिन यह जो प्रोग्राम इतना अच्छा 90.4 मेगाहर्ट्ज़ पर आता है, धन्यवाद इस प्रोग्राम का है जो इतने लोगों तक एक अच्छी बातें पहुँचा देता है, स्वास्थ्यवर्धक और बगैर ऐड का जिसे कहते हैं, एड फ्री प्रोग्राम आप तक पहुँचा देता है।
जी सर जी, मैं तो बहुत आपसे मैं क्या बताऊँ, डॉक्टर तो डॉक्टर तो बहुत होते हैं, मगर सच्चाई के साथ जो मैंने अपने बड़े सर से भी एक बार इसी बात पे ज़िक्र किया था तो कह रहे थे हाँ बहुत अच्छे डॉक्टर हैं, आपको आराम मिला? मैंने कहा हाँ सर आराम मिला। और सर मैं वैसे तो मैम ने मुझे मना किया था कि बस दो ही टॉपिक रखेंगे, तो सर अगर आप लोगों की इजाज़त हो तो मैं अपने लिए कुछ पूछ सकती हूँ?
बिल्कुल पूछें मैम, बिल्कुल पूछें, आप बताएँ।
मैं मेरे गले में तीन चार दिन से मतलब एक दिन गन्ने का रस है जो मैंने मतलब सोचा गन्ना तो उससे मेरा गला बैठा तो अभी तक ठीक नहीं हुआ। और सर जो डेंगू और चिकनगुनिया मतलब निमोनिया जो भी मतलब है तो इसके विषय में मुझे बहुत अच्छे से जानकारी चाहिए सर, क्योंकि यहाँ मेरे मोहल्ले में दो तीन जनों को है और तो आजकल बहुत सारी तरफ़ ये सुनने को मिल रहा है, बहुत डरे हुए भी लोग हैं और देहातों में तो बहुत ज़्यादा मेरी मम्मी की भी तबीयत कुछ ऐसे लेके प्रॉब्लम है तो
जी। जी। डेंगू
देखिए,
इससे बहुत खुशी है।
चिकनगुनिया।
हम आपको बताते हैं, हम आपकी सारी शंका, सारी बात का समाधान कर देते हैं।
जी।
सबसे पहली आपने बात कही डेंगू।
डेंगू।
डेंगू वास्तव में बहुत फैला और जिस परिवार में किसी को डेंगू होता है पूरा परिवार डिस्टर्ब हो जाता है।
हम्म।
डेंगू देखिए वायरस के होने से होता है, चार तरह के डेंगू वायरस होते हैं, चारों में से कोई भी आपको हो सकता है। जब आपको एडीज इजिप्टाई नाम का मच्छर काटता है तो आपके उससे डेंगू हो सकता है। और एक भ्रांति यहाँ पे बता दूँ कि एक बार डेंगू हो गया तो दोबारा नहीं होगा, ऐसा नहीं है, क्योंकि चार वायरस डेंगू के होते हैं तो एक ने काटा वो तो दोबारा नहीं होगा, लेकिन तीन और जो वायरस होते हैं वो आपको हो सकते हैं। तो यानी डेंगू आपको दोबारा हो सकता है। और जितनी बार डेंगू रिपीट होता है आपके शरीर में, उतना आप खतरनाक स्थिति की तरफ बढ़ते हैं, यानी कि मृत्यु की स्थिति तक व्यक्ति पहुँच सकता है। तो और डेंगू से बचाव की पहले मैं बात कह दूँ, सबसे अच्छा रास्ता डेंगू से बचाव का है कि आप मच्छर को अपने को काटने ना दें।
हम्म।
लेकिन
और आ, कभी भी आपको बुखार आए जिसमें आपको जोड़ों में दर्द हो रहा हो तो आप डेंगू की जांच, क्योंकि इस वक्त डेंगू बहुत फैला हुआ है और लखनऊ तो हालांकि सरकार बहुत प्रयास कर रही है सफाई का, लेकिन फिर भी लखनऊ कहीं ना कहीं डेंगू की राजधानी बनी हुई है।
जी।
तो आपको अगर बुखार आ रहा है जिसमें आपको जोड़ों में दर्द होना शुरू हो गया और आंखों के बॉल्स के अंदर पेन होना शुरू हो गया अगर हमारे किसी श्रोतागण को, तो वो डेंगू का कार्ड टेस्ट जरूर करा ले। कार्ड टेस्ट में तीन जांचें आ जाती हैं, मैं आपको पूरी जानकारी, क्योंकि जांचें हमारे सामने होती है लेकिन हम समझ नहीं पाते क्या कराएं।
जी, समझ नहीं पाते बिल्कुल।
N S one, I G G, I G M, तो जो है एन एस वन आजकल सबको पॉजिटिव आता है। यहाँ पर हम एक और अपने श्रोताओं को बहुत जानकारी वाली बात बता दें। देखिए, एन एस वन अगर आपका डेंगू कभी कोई कराए या आप कराएं, अगर उसमें एन एस वन पॉजिटिव आए तो आप न घबराएं। एन एस वन इस समय पिचानवे परसेंट लोगों का पॉजिटिव आ रहा है।
ये क्या है एन एस वन?
ये मैम डेंगू के तीन टेस्ट होते हैं, N S one, I G G, I G M.
अच्छा। जी।
तो हमारे श्रोतागण जब भी कहीं जाएंगे तो ये तीन टेस्ट डॉक्टर कराएगा।
जी।
उसमें एन एस वन अगर पॉजिटिव आए तो परिवार में पैनिक ना करें, एन एस वन सभी का पॉजिटिव आ रहा है।
जी।
फिर आता है आई जी जी, आई जी एम। आई जी जी तब होता है जब आपको तुरंत का इन्फेक्शन हुआ और आई जी एम तब होता है जब पुराना डेंगू का इन्फेक्शन हुआ तो पॉजिटिव आता है।
जी।
तो आप इसको कार्ड टेस्ट कहते हैं डेंगू का, ये करा लें एक बार, आपको अपनी सारी बात का जवाब मिल जाएगा। और डेंगू के मैनेजमेंट की एक पल के लिए बात कर लें, फिर इसके बचाव की बात कर लें।
बिल्कुल। आ, वो सब हम करेंगे, लेकिन इनका जो गले वाले प्रॉब्लम था आप उनके भी सवाल।
बस गले गले पर डेंगू पे एक गले के लिए जहाँ तक बात है, आपके गले में खराश है तो अभी जो मैडम से बात हो रही थी ये शायद कहीं वायरल की शुरुआत है, तो इसके लिए आप एक दवा नोट कर लें, बहुत अच्छी, जो आपकी गले की खराश आज की आज सही कर देगी, वो है कॉस्टिकम।
हाँ। ओह, कॉस्टिकम।
कॉस्टिकम आप 200 पावर में, 200 पावर में कॉस्टिकम 200 आप दो दो बूंद तीन बार या शुगर पिल्स में 10-15 रुपए की बनवा लीजिए, चार चार गोली दिन में चार बार ले लीजिए, आप देखेंगे कि एक या दो दिन के अंदर आपके गले की खराश खत्म हो गई।
ये ऐसे तो तुलसा जी आपकी जैसी प्रॉब्लम मेरे ख्याल से और भी लोगों को होगी, है ना?
जी जी।
तो बिल्कुल। और और कोई घरेलू कोई उपाय कर सकती है?
घरेलू उपाय इसका देखिए ये है कि आप जो है वो गर्म चीज़ें, थोड़ा सा एक पानी में जो है अदरक, काली मिर्च, लौंग और जावित्री, जायफल और दालचीनी, इनको मिला के थोड़ा थोड़ा डाल के बॉईल कर लें और वो पानी पी लें, आपकी गले की खराश बहुत जल्दी सही हो जाएगी और आपकी इम्यूनिटी भी मजबूत हो जाएगी, जो आने वाला बुखार आपको ना आए।
Thank you sir.
जी जी बताइए, क्या पूछ रही?
हाँ thank you thank you sir मैं धन्यवाद देती हूँ आपको फिर एक बार और आप तो मेरे पास हैं क्योंकि मैं हर बार कभी ज़रूरत पड़ेगी तो तुरंत ही फ़ोन मिला के नंबर है और जानकारी ले सकती हूँ आप और
बिल्कुल।
कभी भी हमारे सारे 90.4 मेगाहर्ट्ज़ के दर्शकों के लिए हमारा नंबर सदैव मौजूद है।
श्रोताओं को भी मौका देती हूँ मैं।
जी थैंक यू, जल्दी ठीक हो जाइए।
जी सर तो आप तो मेरे पास thank you ma'am धन्यवाद धन्यवाद।
धन्यवाद धन्यवाद।
डेंगू चिकनगुनिया के बारे में हम आगे भी बहुत सारी बातें करेंगे और श्रोतागण हम आपको एक बार फिर से बता दें कि नब्बे दशमलव चार C M S community radio पर कार्यक्रम चल रहा है सेहत की बात डॉक्टर के साथ और आज आपके अपने जाने पहचाने डॉक्टर dr Umang Khanna हमारे साथ हैं। इनसे बात करने के लिए आप मिला सकते हैं चार सौ ग्यारह तैंतीस इक्यावन। एक कॉलर जोड़ रहे हैं हमारे साथ, उनसे बात करते हैं। हेलो,
जी नमस्कार आपको डॉक्टर साहब को और सभी सुनने वालों को।
बहुत बहुत स्वागत है आपका और अपना नाम भी बता दीजिए।
जी हम महेंद्र बोल रहे हैं त्रिवेणी नगर ठाल से।
जी महेंद्र जी। जी।
और डॉक्टर साहब आए हैं तो इसके लिए हम उन्हें बधाई के वो पात्र हैं कि वो हम श्रोताओं की मांग पर जब बुलाया जाता है तो वो दौड़े चले आते हैं।
<laughs> बिल्कुल।
महेंद्र जी, आपके इसको मैं अपना परिवार मानता हूँ और मुझे यहाँ शांति मिलती है। आपको मुझसे जो जानकारी चाहिए, मेरा नंबर भी मैडम बता देती हैं। जब भी जो जानकारी चाहिए आपको कभी निराशा नहीं मिलेगी, तुरंत उसका समाधान मिलेगा। ये मेरा परिवार है और मैं इसको परिवार के रूप में ही मानता हूँ।
जी।
जी आप जैसी सोच वाले डॉक्टर समाज में कम है, अगर आप जैसे और भी लोग हो जाएँ तो इस समाज से बुराई नाम की चीज़ जो है वो जड़ से समाप्त हो जाएगी, सभी का भला सोचते हैं।
बहुत अच्छी बात आपने कही है महेंद्र जी, बहुत अच्छी बात आपने कही है कि dr Umang Khanna जी जैसे लोग समाज में बहुत कम है। dr Umang Khanna जी, हम इनको आ, इनके मेडिकल टर्म्स में अगर हम कहें तो हाँ डॉक्टर साहब हैं, होम्योपैथिक एक्सपर्ट है, बहुत बड़े एक्सपर्ट है। साथ ही साथ इनकी जो पहचान सबसे ज़्यादा मुझे लगता है महत्वपूर्ण है वो है सामाजिक कार्यकर्ता। समाज से इतने ज़्यादा जुड़े हुए हैं और समाज के लोगों के लिए ये पूरी तरह से समर्पित है। और इनको अभी कुछ अवार्ड्स भी मिले हुए हैं, उनके अभी जिक्र करेंगे हम, लेकिन फिलहाल आप जो कहना चाहते हैं, जो पूछना चाहते हैं, वो जरूर कहिए।
तो हम ये जानना चाहते हैं कि जैसे कि किसी को भी डेंगू या निमोनिया अगर हो जाता है तो उस समय जैसा कि डॉक्टर साहब ने बताया कि मच्छर को पहली बात तो काटने ही ना दें,
जी। जी। हम्म।
लेकिन मच्छर तो काफ़ी चालाक होता है, वो कहीं ना कहीं से काट ही लेता है।
हाँ, मेरे ख्याल से कवर होना चाहिए बॉडी पार्ट और चार फीट की ऊंचाई पर है शायद, ऐसा कुछ।
हाँ, नहीं, उसमें एक चीज़ और है महेंद्र जी, अपने को इम्यूनिटी को आप मजबूत रखिए। मैं तो
रोग प्रतिरोधक क्षमता मजबूत होनी चाहिए।
मैं तुलसा जी और आपको और अपने तमाम श्रोताओं को one apple a day keeps the doctor away.
जी। <laughs>
मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूँगा अपने सारे श्रोताओं से, सेब इस समय 50 से 60 रुपए किलो है मात्र, और एक किलो सेब में एक हफ्ते से ऊपर का सेब चढ़ता है।
जी।
तो जो भी आपकी फाइनेंशियल स्थिति हो, लेकिन 50 रुपए आप अफोर्ड कर सकते हैं 10 दिन के लिए अपने शरीर पे। तो एक सेब सुबह रोज खा लें, परिवार में एक सेब सब बच्चों को खिला दें, आप देखेंगे आपकी प्रतिरोधक क्षमता खत-, बढ़ जाएगी।
जी। एक से हम्म।
और साथ ही आपने डेंगू की बात करी, मैं इसको आपको बचाव की दवा भी बता रहा हूँ और निश्चित दवा है बचाव की।
महेंद्र जी, अगर आप नोट कर सकते हैं या किसी से कह सकते हैं कि वो नोट कर ले तो ज़रूर अच्छा रहेगा।
नोट कर ले, मैं तमाम श्रोताओं से कहना चाहूँगा कि यूपेटोरियम 200 और जेल्सीमियम सेमीपरवाइनम 30, मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, यूपेटोरियम परफोरेटम इसको 200 पावर में और जेलसीमियम 30 पावर में दो दो बूंद आप तीन दिन तक अपने और परिवार में बच्चों और बड़ों और सबको दे दें।
सभी श्रोतागण जी।
बहुत उम्मीद है निन्यानवे परसेंट कि आपको डेंगू मच्छर के काटने के बाद भी नहीं होगा।
अरे वाह! महेंद्र जी नोट किया आपने या रिकॉर्ड किया?
जी। जी, इसको हम रिकॉर्डिंग जब सुनेंगे तब लोगों को तैयार रख के और इस, ये दवाइयों के नाम लिखवाएँगे। और हमारा अगला प्रश्न है
बिल्कुल। जी।
कि जैसे कि डेंगू हो जाता है तब किसी को तो उस समय हमें खान पान कैसा रखना चाहिए जिससे कि इंसान जल्द से जल्द उससे बाहर आ सके।
हम्म बिल्कुल।
बहुत बहुत अच्छी बात कही, बहुत अच्छी महेंद्र जी।
बहुत अच्छा प्रश्न है।
देखिए, यही समाज के असली जागरूक लोग महेंद्र जी जैसे लोग हैं।
जी।
समाज के असली जागरूक वो नहीं है जो इस समय डिबेट सुन रहे होंगे, टीवी पे लोग चिल्ला चिल्ला के पचास लोग बात कर रहे होंगे और एक लड़ाई की स्थिति आपस में स्टूडियो में होगी।
जी।
एक वो डिबेट है और एक ये कार्यक्रम है।
जी।
अगर किसी को डेंगू है तो उसको कहा जाता है फ्लूइड्स बहुत लें, जो पीने वाली चीज, लिक्विड लिक्विड फ्लूइड जो पीने वाली तरल पदार्थ हैं, उनका सेवन आप बहुत ज़्यादा करें।
बहुत ज़्यादा लिक्विड चीज़ें, हाँ।
उससे आपके बॉडी का वायरल लोड कम होता है, वायरस कम होता है, क्योंकि यूरिन के माध्यम से वायरस पास होता रहता है।
कुछ नहीं तो पानी ही ज़्यादा आपको
कुछ नहीं तो पानी पिए और पानी बॉईल करके पिए। और यहाँ पे मैं दर्शकों को और दो तथ्य बताना चाहता हूँ मैम आपके माध्यम से।
हाँ। ज़रूर बताइए।
पहला कि जो पानी है, हो सके तो तांबे के बर्तन में पानी पिए।
हाँ, ये हमारे पुराने ज़माने में लोग कहते आए थे कि तांबे का बर्तन का पानी रात में रखा हुआ सुबह पिए, ऐसा कुछ सुना था मैंने।
मैम पुराने समय तो छोड़िए, पुराने समय में लोग नदी में तांबे का सिक्का फेंकते आए थे। अब जो ये चलन चलता है, हम लोग जब ट्रेन से जाते हैं तो गंगा जी हैं तो उसमें सिक्के फेंक देते हैं।
हाँ।
ये ये सारा जो बात शुरू हुई है, ये हुई है विक्रमादित्य जी के टाइम पे, जब लोग तांबे के सिक्के नदी में फेंक देते थे for the well being of the people, क्योंकि तांबा पानी को डिटॉक्सिफाई करता है।
वो हाँ। ओह!
तो अब तांबे के सिक्के तो नहीं आते जो हम लोग नदी में फेंक सकें, लेकिन तांबे के बर्तन आते हैं जो छः सात सौ रुपये एक बार जीवन में खर्च करके आप अपने घर वो बर्तन रख सकें और उस बर्तन में पानी पी सकें, आपकी प्रतिरोधक क्षमता बहुत अच्छी होगी।
पानी को सही करता है। जी।
और एक और रोचक तथ्य मैं यहाँ बताना चाहूँगा, ये मेरा परिवार है, मैं यहाँ आया हूँ 90.4 मेगाहर्ट्ज़ पर, कि तांबे का भी आप गिलास ना लीजिए।
ज़रूर बताइए। जी।
तांबे का गिलास पर्सिया के टाइम में गिलास हम लोग पहले आदिकाल में क्या यूज़ होता था, लोटा यूज़ होता था।
हाँ।
उसके बाद जब पर्सियन पीपुल आए तो उन्होंने जो है गिलास, और अंग्रेज आए उन्होंने गिलास का इंट्रोडक्शन कर दिया, पानी गिलास में पीने लगे।
जी।
जो गिलास होता है उसका सरफेस टेंशन पानी का ज़्यादा होता है, तो वो जब आप पीते हैं तो भी आपको तनाव आता है बनिस्पत लोटे के, जिसका कि क्योंकि मुंह चौड़ा होता है और गोल होता है, राउंड होता है।
अच्छा। हाँ, छोटा रहता है और उसमें वो गोल होता है पूरा, हाँ, हाँ।
तो हमेशा आप जो हमारे फिजिक्स के स्कॉलर होंगे या जो सीएमएस की मैडम सुन रही होंगी, जो फिजिक्स की टीचर होंगे या सर जो होंगे, तो पानी का सरफेस टेंशन लोटे में कम होता है।
जी।
तो जब आप लोटे से पानी पीते हैं तो वाटर हैज़ अ मेमोरी, ये साइंस ने प्रूफ कर दिया है, पानी की याददाश्त होती है।
अरे!
वाह वाह हाँ।
और उसका ट्रांसफॉर्मेशन आप कर सकते हैं मॉलिकुलर लेवल पे कभी भी, not at the chemical level but at the molecular level. तो जब आप तांबे के लोटे में पानी पीते हैं तो आप कम सरफेस टेंशन का पानी पी रहे होते हैं, तो इससे आपके शरीर का तनाव भी कम होता है। तो अगर वाकई आप चमत्कार देखना चाहते हैं, मैं एक हफ्ते का आपसे समय ले रहा हूँ, आप एक हफ्ता आप तांबे का लोटा ले आइए और एक हफ्ता उससे पानी पीजिए, रात में रखा हुआ सुबह पानी पीजिए और हमको ज़रूर बताइएगा मैडम के माध्यम से 90.4 मेगाहर्ट्ज़ कम्युनिटी रेडियो के माध्यम से कि आपका जो स्ट्रेस लेवल है, बॉडी का जो सर का भारीपन है, जो तनाव है, वह कम हुआ कि नहीं और आपकी प्रतिरोधक क्षमता बढ़ी कि नहीं कि आप एक हफ्ते बीमार नहीं पड़े।
वाह। जी बहुत अच्छी बात।
जी, और हम कुछ और प्रश्न करना चाहेंगे, फिर उसके बाद इजाज़त चाहेंगे
जी। हाँ बिल्कुल बिल्कुल कहिए जल्दी से। जी।
कि जैसे कि मलेरिया में अगर कई बार क्या सूजन भी हो जाती है डेंगू या मलेरिया में, तो ऐसा क्यों होता है? उस वक्त हमें सावधानी क्या बरत बरतें?
जी ये बात होगी।
और जो है सर हमारा भी भारी हो जाता है और चक्कर जैसे भी आते हैं, तो इन सब चीज़ों में हमें ज़रूर बताएँ डॉक्टर साहब, और इतनी जानकारी देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
हम्म। जी।
Okay bye.
बहुत बहुत धन्यवाद कॉल करने के लिए। इसके बारे में भी बात होगी और एक कॉलर बीच में जुड़ना चाह रहे थे, हम चाहेंगे कि अब वो फ़ोन कर सकते हैं शून्य पाँच दो दो चार सौ ग्यारह तैंतीस इक्यावन, ये नंबर डायल करके आप बता सकते हैं। देखिए बीच बीच में कॉलर ने कभी निमोनिया के बारे में पूछा, कभी मलेरिया के बारे में पूछा। हम इसीलिए आपको समुंदर बोलते हैं कि कोई भी कहीं से भी कुछ भी पूछ ले, उसका हर एक उत्तर डॉक्टर उमंग खन्ना जी आपके पास मिलेगा। पर हम चाहेंगे कि एक एक स्टेप करके, क्योंकि आ, आ, एक कॉलर जुड़ रहे हैं, चलिए उनसे बात करते हैं हम। हेलो,
हाँ नमस्कार सोमा जी और डॉक्टर साहब नमस्कार।
मैम नमस्कार।
अब बहुत बहुत स्वागत है, अपना नाम बता दीजिए।
मैं अर्चना अग्रवाल बोल रही हूँ गोमती नगर से और आज बहुत दिनों बाद डॉक्टर उमंग खन्ना जी से बातचीत सुन रहे हैं और मैं ये इन्होंने बहुत अच्छी बात बताई क्योंकि ये शायद आम आदमी या बहुत से ज्ञानी लोगों को भी इतनी जानकारी नहीं है कि सरफेस टेंशन वाली बात जो बताई कि लोटे में पानी पियेंगे तो सरफेस टेंशन कम होगा ग्लास की अपेक्षा और जो कि अपने पीने में भी अपने शरीर को भी टेंशन कम देगा।
जी अर्चना जी। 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 जी।
ये बहुत अच्छी बात बताई।
हाँ। जी।
और मैं ये जानना चाहती हूँ कि अगर कोई व्यक्ति 80 वर्ष का है तो अपने आप को स्वस्थ रखने के लिए आ, क्या अपनी दिनचर्या में क्या अच्छा बदलाव रखें?
जी।
और इसी तरह से 50 वर्ष का अगर कोई महिला है तो वो अपने दिनचर्या में किस तरह से रखे कि आजीवन वो स्वस्थ रहे चलते फिरते हाथों चलते फिरते रहे जीवन भर।
जी। स्वस्थ रहें। जी। आपने दो ही क्वेश्चन में पूरा पूरा सार ले लिया है, है ना?
धन्यवाद।
मैम बहुत अच्छा, वास्तव
बहुत
मैं अर्चना
में
अच्छा है।
अग्रवाल बोल रही हूँ गोमती नगर से।
हाँ। जी अर्चना जी, थैंक यू.
समाज समाज हित के लिए आप आप कर रही हैं काम। हम मैं आपको बताता हूँ।
बिल्कुल जी बताइए।
पहली बात तो देखिए, जो 80 साल तक जी गया वास्तव में सब अच्छा कर रहा है आज के दौर में।
बहुत अच्छा का, बिल्कुल बिल्कुल।
आ, लेकिन मैं कहना चाहूँगा आपके अगर कोई बुजुर्ग घर में है, अगर आपका न, अच्छा नसीब है, आपकी खुश नसीबी है कि किसी बड़े का साया आपके है घर पे है, तो उसको आप सुबह एक एप्पल नाश्ते में ज़रूर दीजिए।
जी। बड़े का साया घर पर है। एक सेब ज़रूर देना चाहिए।
एक एक सेब ज़रूर देना चाहिए और कॉर्नफ्लेक्स, मिल्क और कॉर्नफ्लेक्स उसको ज़रूर दें, क्योंकि उसके बॉडी को उससे फाइबर मिलता रहेगा।
कॉर्नफ्लेक्स यानी कि मक्का से जो पतले पतले वो बनाते हैं।
हाँ मक्का, हाँ पतले जो वेफर्स टाइप होते हैं, वह दूध में दूध के साथ में उसको ज़रूर दें।
जी। दूध के साथ।
उसके अलावा उसको जो है जो रोटी दें, रोटी मल्टीग्रेन दें, क्योंकि इस एज तक आते आते आपका इंटेस्टाइन वीक हो चुका होता है, तो रोटी उसको मल्टी
हम्म। जी। मैदा वाले या रिफाइंड जो फ्लोर होता है उससे ना दे करके।
रिफाइंड फ्लोर बिल्कुल ना दें। और यहाँ पर एक चीज़ और बीच में विषय से अलग है, लेकिन रिफाइंड तेल का इस्तेमाल ना करें।
ज़रूर ज़रूर ज़रूर। नहीं बताइए।
मैं अपने श्रोताओं से निवेदन करूँगा, सबसे अच्छा मस्टर्ड ऑयल जो सरसों का तेल होता है, रिफाइंड, क्योंकि क्या है ना, रिफाइंड तेल कुदरत के जो बनाया हुआ तेल है उससे कुछ चीज़ों को हटा के आपने एक डिफरेंट केमिकल कंपाउंड बना दिया, यानी कि आप कुदरत से दूर हो गए।
तो क्या इस्तेमाल करें? सरसों का तेल है। अच्छा। जी।
भाई अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो देसी घी का इस्तेमाल करें, और हर व्यक्ति हर चीज़ में नहीं अफोर्ड कर सकता तो मस्टर्ड ऑयल प्योर होता है, इतना प्योर होता है कि आप खुद ही जाके पिरवा सकते हैं।
जी। नहीं कर सकता हाँ।
मतलब क्या होता है, मिलावट की संभावना बहुत कम हो जाती है उसमें।
ये रिफाइंड का इस्तेमाल कम कर दें।
रिफाइंड का इस्तेमाल आप गूगल करिएगा, आजकल सब लोग जो है वो समर्थ हैं जानकारी, तो गूगल करिएगा तो आप देखेंगे कि रिफाइंड को आप प्रेजेंट टाइम में बहुत अच्छा नहीं पाएंगे। आप सब्जी हो, पकाने की बात हो तो सरसों के तेल में घर में पकाएं, और रोटी अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो बहुत हल्का देसी घी में पकाएं, पराठा मल्टीग्रेन मल्टीग्रेन आटा।
मल्टीग्रेन मल्टीग्रेन आपने।
तो बुजुर्गों के लिए आप ये काम करें, उनको समय समय पे पानी देते रहें, उनकी स्किन डिहाइड्रेट ना हो।
पानी ज़्यादा दे। और रात का भोजन कैसा हो या तो हल्का।
रात का भोजन थोड़ा सा हल्का हो, और यकीन मानिए वो खुद ही हल्का करेंगे। बुजुर्ग एक दो रोटी से ज़्यादा क्या खाते हैं।
अर्चना जी का दूसरा सवाल हम बाद में उसका आंसर लेंगे, पहले एक कॉलर जोड़े उनसे बात करते हैं। हेलो। हेलो, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
हेलो हेलो
जी नाम बताइए।
तरुण वलेचा।
हाँ जी।
तरुण वलेचा।
हाँ जी, आप प्रश्न कीजिए अपना।
जी बताएं,
मैम मुझे स्किन की एलर्जी है बहुत।
क्या दिक्कत होती है भाई साहब एलर्जी में?
सर मैं कुछ भी मीन्स दही खाई, कर्ड खाया, मीन्स दाल खाई कुछ भी तो इचिंग हो जाती है बहुत।
और वो लाल लाल बम्प्स आते हैं, चकत्ते ऐसे?
हाँ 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 जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी वही वही वही।
हाँ, तो अर्टिकेरिया की दिक्कत है भाई साहब, ये एलर्जी ही है एक तरह की, अर्टिकेरिया की दिक्कत है।
एलर्जी ही है ये।
इसके लिए हम आपको दो दवा बता रहे हैं, आप नोट कर लें, दो दवा आपके शायद बहुत काम आ जाए।
पेपर पेन अगर साथ में है या फिर आप अपने मोबाइल पे अगर रिकॉर्ड कर सकते हैं तो रिकॉर्ड कर लीजिए।
नहीं रिपोर्टिंग
हाँ, पहली दवा भाई साहब इस एलर्जी की है, वह है
जी।
हम्म।
आपको मिल्क से एलर्जी है?
दूध से?
मिल्क नहीं, दूध से नहीं है, लिकर से है।
किससे है आपको? एग से। हेलो,
आप आपको एलर्जी किस किस चीज़ों के खाने पे होती है?
हेलो, आ, आपकी आवाज़ नहीं आ रही है मेरे ख्याल से। आ, बताइए, सुन पा रहे हैं आप? हेलो, आ, मेरे ख्याल से इनको, हाँ बिल्कुल
लेकिन मैं इनका जवाब दे देता हूँ क्योंकि ये बहुत लोगों की दिक्कत है, पित्ती उछलना इसको कहते हैं, अर्टिकेरिया बहुत लोगों को इस समय हो रहा है।
जी,
तो इसकी श्रोताओं बहुत अच्छी दो दवाएँ हैं। पहली दवा है एस्टेकस फ्लुवाइटिस, नोट कर लें जिन दर्शकों को हमारे जैसे ही खुजलाते हैं वहाँ पे स्क्रैच पड़ के लाल हो जाता है, इसकी बहुत, इसको अर्टिकेरिया कहते हैं।
स्किन, हाँ हाँ
और अगर खुजलाने पे होता है तो इसको डर्मोग्राफिक अर्टिकेरिया कहते हैं। इसकी दवा है एस्टेकस फ्लुवाइटिस थर्टी और दूसरी दवा है अर्टिका यूरेंस थर्टी,
मिल जाता है इजीली
बहुत ईजिली। और तीसरी है एपिस मेलिफिसिया थर्टी। आप ये तीन दवा का कॉम्बिनेशन ले लीजिए। मैडम ने हमको बताया प्रोग्राम रिपीट होगा तो आप इसको दोबारा लिख लीजिएगा, ना लिख पाएँ तो आप ये तीन दवा ले लीजिएगा, आपका जो अर्टिकेरिया का समस्या है इसमें अस्सी परसेंट आपको आराम मिल जाएगा।
जी। आज भी हम, और कितना लेना होगा, कितना?
दो दो बूंद थर्टी पावर में दो दो बूंद सुबह दोपहर शाम एक हफ्ते तक।
एक हफ्ते तक ये ज़रूर ले लेंगे। और इस तरीके की समस्या अगर किसी को होती है
हाँ, ये काफ़ी कॉमन है इस समय, पोल्यूटेड एनवायरनमेंट में ये काफ़ी कॉमन समस्या है।
जी। अब बाकी श्रोता भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं। शून्य पाँच दो दो चार सौ ग्यारह तैंतीस इक्यावन इस नंबर पर कॉल करके आप डॉक्टर उमंग खन्ना जी से बात कर सकते हैं। अ, ये अर्चना जी ने एक दूसरा प्रश्न भी पूछा था, पचास वर्ष की, हाँ।
दूसरा बात पूछी थी कि महिलाओं में जो पचास साल पचास वर्ष की है उनके लिए, उन महिलाओं के लिए, और
अ, एक कॉलर जोड़े, पहले उनसे बात कर ले। हेलो
हेलो।
जी, आपका फ़ोन शायद कट गया था, है ना?
हेलो।
हेलो, हाँ जी, हम आपकी आवाज़ सुन पा रहे हैं। नाम बताइए।
जी जी मेरे को सेहत के बारे में जानकारी चाहिए थी मैम।
ना, नाम बताइए प्लीज़।
महेंद्र सिंह राजपूत।
महेंद्र, आप क्या जानना चाहते हैं?
जी मैं शहद बनाने के बारे में जानकारी चाहता था healthcare के लिए।
सेहत बनाने के बारे में।
मयंक भाई इसके लिए हम बहुत अच्छा फार्मूला आपको बताते हैं और दवा भी बताते हैं। फार्मूला ये है, अब मैं कोशिश करूंगा कम समय में ज़्यादा जानकारी अपने श्रोताओं तक पहुंचा दूं।
जी सर सर उमंग शर्मा बात कर रहे हैं।
तो इसके लिए आप जो है दूध, केला और शहद, इन तीनों चीज़ों को साथ में पिएं।
जी जी।
आपको तीन महीने में आपको लगेगा कि आपका मसल्स बिल्डिंग शुरू हो गई। प्रोटीन ज़्यादा से ज़्यादा लें, लेकिन वो प्रोटीन नहीं जो जिम में बिकता है आठ सौ, हज़ार,
हाँ हाँ।
हाँ, अलग अलग से
बारह सौ, पंद्रह सौ का प्रोटीन बिकता है, वो नहीं, क्योंकि हम अपने क्लिनिक पे देखते हैं कितना नुकसान लोगों को होता है जब वो प्रोटीन छोड़ते हैं। कुदरती चीज़ लीजिए तो दूध, शहद और केला, इन तीनों चीज़ों को लीजिए।
जी जी। जी।
और homeopathy में एक दवा आती है अल्फा अल्फा, आप अल्फा अल्फा मदर टिंचर ले लें, ट्वेंटी ड्रॉप सुबह शाम लें, ट्वेंटी ड्रॉप आधे कप पानी में सुबह और ट्वेंटी ड्रॉप आधे कप पानी में शाम।
जी जी।
इसका आप सेवन करें, आप देखेंगे कि आपको तीन महीने में अपना मन चाहा रिजल्ट मिल जाएगा।
जी जी।
जी, करके देखिएगा।
जी जी थैंक यू सर धन्यवाद।
Thank you so much Mahendra ji call करने के लिए।
Umang Sharma sir thank you धन्यवाद।
धन्यवाद भाई, धन्यवाद।
Thank you so much, thank you so much. अब बाकी श्रोता भी जुड़े, शून्य पाँच दो दो चार सौ ग्यारह तैंतीस इक्यावन। अभी आधे घंटे से भी कम समय बाकी है, तो आप जितना चाहे उसका यूटिलाइज कर सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
ये अर्चना जी के दूसरे सवाल का।
हाँ देखिए, उन महिलाओं के लिए जो पचास वर्ष की हैं और सभी के लिए अब आपको जीवन में एक और परिवर्तन लाना पड़ेगा।
जी।
मतलब हिंदुस्तान में बहुत कुछ अच्छा हो रहा है, लेकिन हिंदुस्तान साथ में it is the capital of diabetes, it is the capital of blood pressure, it is the capital of arthritis.
Blood pressure, Arthritis, हाँ, गठिया।
हिंदुस्तान इन चीज़ों की राजधानी बन गई दुनिया की।
जी।
तो आपको लाइव फूड्स यानी स्प्राउट्स पे आना पड़ेगा।
अंकुरित चने या दाल।
अंकुर अंकुरित चने या दाल और अंकुरित सब्जियां जिनमें जीवन होता है। जीवन कैसे होता है? आप बहुत सी चीज़ों को रख दो जो जिनको पेड़ से हटा दिया जाता है, लेकिन फिर वो अंकुरित होती रहती हैं।
हम्म।
तो आपको उन सब्जियों को, जैसे बीन्स होते हैं, सेम हो गई और तमाम चीज़ें हो गई, तो बीन्स वाली जो सब्जियां होती हैं आपको इस तरफ अडाप्ट होना पड़ेगा और ये बर्गर की संस्कृति को अब छोड़ना पड़ेगा, क्योंकि कैंसर डब्ल्यू एच ओ कहता है कैंसर जो है हिंदुस्तान में अगले दस साल की होने वाली सबसे बड़ी बीमारी है।
जी। जी। सबसे बीमारी है। एक कॉलर जुड़े, उनसे बात करते हैं। हेलो,
हेलो।
बहुत बहुत स्वागत है, अपना नाम बताइए।
जी सोना साहित्य।
बहुत बहुत स्वागत है, प्रश्न कीजिए।
सर मुझे ना पैरों में बहुत दर्द रहता है मैम, तो कुछ भी कर लूँ तो आराम नहीं मिल रहा है।
जी।
और मैम
आपकी एज क्या है मैडम? एज?
थर्टी फाइव।
और दर्द पैर में मतलब घुटने में होता है?
घुटने से लेके पूरे पैर के तलवों तक और बहुत भयंकर रहता ही है।
कभी यूरिक एसिड चेक हुआ है आपका?
जी यूरिक एसिड चेक हुआ है बट अभी हाल में नहीं हुआ है बट बढ़ा हुआ है मेरा।
बढ़ाना, बस देखिए मैं आपको बताता हूँ क्या करिए।
जी।
पहली चीज़, आप पानी पीना बहुत शुरू करिए ताकि जो एक्स्ट्रा यूरिक एसिड है वो शरीर से फ्लश आउट हो जाए। दूसरी चीज़, आप सलाद में मूली लेना शुरू करिए।
जी।
मूली आपका पंद्रह दिन में यूरिक एसिड सही कर देगी। बहुत छोटा सा काम है, मूली इस समय बहुत आती फसल है मूली की।
जी।
और मूली लाइफ फूड है, क्योंकि
जी।
जी।
मूली का आप पत्ता रख दीजिए, जब तक पत्ते मूली पे रहेंगे मूली खराब नहीं होगी। आप ये करके जब पत्ते सूखेंगे उसके बाद ही मूली खराब होगी।
जी।
और तीसरी बात आ गई दवा, तो पैंतीस साल अभी उम्र आपकी ज़्यादा नहीं है, इसके लिए आप दवा नोट कर लीजिए मैडम। पहली दवा, दो दवा यूरिक एसिड की है। पहली दवा है कोल्चिकम थर्टी, कोल्चिकम ऑटमनेल। थोड़ा ध्यान से सुन लीजिएगा, टिपिकल नाम है, लेकिन ये हेड रेमेडी है यूरिक एसिड ठीक करने की। कोल्चिकम थर्टी, इसको आप दो दो बूंद दिन में तीन बार एक महीने तक ले लें। और दूसरी दवा इसकी अर्टिका यूरेंस थर्टी, ये दोनों दवा आप एक महीने तक ले लें, आप देखेंगे पंद्रह दिन के अंदर आपका यूरिक एसिड ठीक हो जाएगा। बाकी पंद्रह दिन आप एक्स्ट्रा कर लीजिएगा। और दूसरी चीज़ कि आप पानी बहुत पीजिए, एक्स्ट्रा यूरिक एसिड को फ्लश आउट कर लीजिए। और दूसरी बात आती है जो घुटने में दर्द है आपको, घुटने में दर्द के लिए आपको रस टॉक्स वन ई एम, इसकी दो दो बूंद दिन में तीन बार ले लीजिए, आपका पूरा जाड़ा अच्छे से कट जाएगा, आपको दर्द का एहसास नहीं होगा और पेन किलर आपको नहीं लेनी पड़ेगी।
जी। हम उम्मीद, हाँ।
और सर मुझे मुझे पिगमेंटेशन की भी प्रॉब्लम है चार पाँच साल से और मेरा वेट भी इतना मतलब ढीठ है कि मैं कुछ भी कर लूँ वो टस से मस नहीं होता चाहे डाइटिंग कर लूँ जिम जा लिया।
मैं आपको बता रहा हूँ मैम, आप बहुत अच्छे सवाल उठा रही हैं, सारे श्रोताओं के लिए बहुत अच्छे हैं।
हम्म बहुत बढ़िया सवाल पूछे
मतलब 80 परसेंट महिलाएँ बताएँगी कि उनके चेहरे पे झाई है
जी हाँ।
जी सर।
और 50 परसेंट पुरुष बताएँगे कि उनके चेहरे पे झाई है, कैसे ख़त्म करें।
झाई है हम्म।
देखिए, सबसे पहले अपने लिवर को सही करिए, क्योंकि इनको लिवर स्पॉट्स भी कहते हैं। आपका लिवर गड़बड़ होगा तो आपके पिगमेंटेशन आएगा, मेलानिन पिगमेंट आपकी स्किन में ज़्यादा बनेगा, जिस जो कि आपको पिगमेंट के रूप में दिखेगा। और आपने बहुत बड़ा सवाल उठाया मैडम, हमारे पास बहुत मरीज आते हैं जो पीलिंग से लेके केमिकल ट्रीटमेंट से लेके पूरी पूरी खाल उधड़वा देते हैं।
ओहो।
ऐसे ऐसे मरीज दिल्ली दिल्ली के जो बड़े बड़े हाई प्रोफाइल लोग हैं वो आते हैं, उसके बाद वो जब परेशान होते हैं, जाहिर सी बात तभी डॉक्टर के पास आएंगे, तो वो अपनी आप बीती बताते हैं।
जी।
तो मैं दो दवा बता रहा हूँ, गोल्डन रेमेडी है, जिन जिन श्रोताओं को हमारे झाई है, मैं यहीं पे आपको अगर मैडम का आशीर्वाद <laughs> रहेगा 90.4 मेगाहर्ट्ज़ का तो आपको तीन महीने बाद आऊँगा बीच में भी, लेकिन अगर तीन महीने में आप हमको बताइएगा।
जी।
पहली दवा है सीपिया, सीपिया थर्टी पावर में दो दो बूंद दिन में तीन बार, और दूसरी दवा है लाइकोपोडियम, लाइकोपोडियम भी थर्टी पावर में दो दो बूंद तीन बार।
जी।
यह दो दवाओं का सेवन आप तीन महीने तक लगातार दिन में तीन बार कर लीजिए, आप देखेंगे आपके चेहरे की झाई साफ हो गई और आप अपने मनचाहे रूप से जगमगाने लगे।
जी।
और दू, दूसरा वेट, हाँ मैडम दूसरा वेट, देखिए वेट के लिए मैं आपको बता दूं, वजन तभी कम होगा जब आप चाहेंगी।
वेट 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 का।
जी।
जैसे हम लोगों का वैसा स्वभाव नहीं है, लेकिन एक प्रैक्टिकल के लिए आपको एक बता रहा हूँ, मान लीजिए किसी को पैसे से ख़त्म करना है, किसी का पैसा ख़त्म करना है, उसे कंगाल करना है, तो एक ही तरीका है उसका, उसके पैसे की आमद को ख़त्म कर दो, उसका खर्चा ज़्यादा करा दो।
हम्म। <laughs>
इसी तरह आपको कैलोरी अपनी, आपको कैलोरी का इंटेक कम करना पड़ेगा और जो आपके शरीर में जमा कैलोरी है उसको जल्दी से खर्च करना पड़ेगा।
उसको निकालना पड़ेगा। वर्कआउट भी बहुत ज़रूरी है।
देखिए मैं आपको बड़ी बेसिक बात बता रहा हूँ, बड़ी बड़ी दवाएं बता सकता हूँ, लेकिन कुछ काम नहीं करेगा जब तक आप अपनी मदद खुद नहीं करेंगी। तो पहले तो आप कैलोरी इंटेक कम करिए, कैलोरी का खर्चा ज़्यादा करिए।
जी।
हम सब सजग नागरिक हैं, आपको पता है वो कैसे करना है। दूसरी बात आती है दवा की, तो बगैर पैसे की दवा पानी है। आप ज़ीरा पानी या दालचीनी पानी, किसी को ज़ीरा पानी सूट करता है, किसी को दालचीनी पानी।
ये थोड़ा सा बता देंगे कैसे जीरा पानी कैसा?
रात में आप एक भगोना पानी लें, उसमें जो है प्रेफरेबली तांबे का लें। खैर भगोना तांबे का संभव नहीं है मैं समझता हूँ, तो कोई भगोना हो आपका या कोई वेसिल हो, उसमें आप थोड़ा सा ज़ीरा डाल के उसको बॉईल कर लें और बॉईल करके उसको रात में रख के सुबह वो पानी पिएं।
हाँ।
या फिर आप दालचीनी रात में छोटा सा टुकड़ा, दालचीनी बहुत गर्म होती है उसको ज़्यादा ना लीजिएगा, उसको पानी में डाल के वो पानी आप पी लीजिए, आपका वेट लॉस होने लगेगा।
जी। जी।
तीसरा पहलू आता है एक और इसमें खाने पीने का। मैं आपको सात दिन का प्लान बता रहा हूँ, छः किलो वजन कम होगा।
सुनिए ध्यान से।
पह, सारे
जी।
जी बिल्कुल।
श्रोताओं के लिए पेश है हमारा। पह, पहली पहले दिन आपको जो है वो केवल फल खाने केला छोड़ के, दूसरे दिन आपको केवल सब्जियां खानी है आलू छोड़ के, तीसरे दिन आपको फल और सब्जियां दोनों खानी है केला और आलू छोड़ के, चौथे दिन आपको जो है वो दूध पीना है, दूध के साथ आप केले ले सकते हैं क्योंकि थोड़ी वीकनेस आएगी। पांचवें दिन आपको वेजिटेबल्स और राइस ले सकते हैं। छठे दिन आप फ्रूट्स, वेजिटेबल और राइस ले सकते हैं और सातवें दिन जितना बताया इसमें से कुछ भी ले सकते हैं। ये जीएमसी डाइट प्लान कहते हैं, आप गूगल कर लीजिएगा, शायद इतनी जल्दी आपको पूरी बात समझ में ना आए, लेकिन जीएमसी डाइट धन्यवाद मैम।
मैंने रिकॉर्ड कर लिया है, मैंने रिकॉर्डिंग का
अरे वाह!
तो आप तो मैडम आपसे रिक्वेस्ट है कि समाज में अन्य लोगों को भी बताइएगा।
बटन दबा दिया।
जी, बिल्कुल फैलाइए इस बात को।
तो इस, इसको मैडम जीएमसी डाइट प्लान कहते हैं, जॉन हॉपकिंस रिसर्च इंस्टीट्यूट का टेस्टेड प्लान है। और आप किसी भी बड़ी संस्था में स्पा ब्यूटी पार्लर में कॉर्नर पे जाते हैं तो आपको पचास हज़ार रुपये लेके भी वो यही कराएँगे।
जी।
बस सीएमएस कम्युनिटी रेडियो पे आपको बहुत सहजता से ये बात बता दी गई है। यही बात अगर आप बड़े शोरूम में जाएँगे तो बैठा के आपको दो घंटा काउंसलिंग करके इतनी ही बात कहेंगे।
<laughs> जी, जी, बिल्कुल।
और लेकिन क्योंकि जैसे हम लोग तो गांधी जी हम लोग के प्रेरणा स्रोत हैं, आदरणीय श्री जगदीश गांधी जी जो हमारे प्रेरणा स्रोत हैं, तो जैसे वो सिंपल हैं तो हम लोग भी आपको बात सिंप्लिसिटी में ही बता रहे हैं। और तीसरा विषय आता है दवा, आप उसका बेसब्री से इंतजार कर रही होंगी।
दवा। हाँ।
इसकी मैम बहुत अच्छी दवा है कैलकेरिया कार्बोनिकम। कैलकेरिया कार्ब थर्टी आप दो दो बूंद दिन में तीन बार उस स्थिति में कोई भी महिला ले सकती है जो कि जिसका डिलीवरी के बाद after parturition after delivery weight बढ़ा हो, कैलकेरिया कार्ब बहुत सहजता से वेट को कम कर देती है।
जी।
अच्छा, लेकिन मेरी मतलब मेरी डिलीवरी जब हुई थी उसको तो अब बारह साल हो चुके हैं, मतलब जो लास्ट डिलीवरी हुई थी।
कोई बात नहीं, लेकिन उस पीरियड से आप गुजरी हैं तो हार्मोनल चेंजेस तो उतने हो चुके हैं, तो आप उस पारिवारिक दायित्व को निभाने के बाद जो अब ये महिलाओं को हो जाती है दिक्कत, तो कैलकेरिया कार्ब इसकी सिंगल रेमेडी बता रहा हूँ।
जी।
देखिए दवा तो अगर हमारे होम्योपैथ के जानकार हों तो हो सकता है कह रहा हूँ डॉक्टर साहब ने फ्यूकस का काम नाम क्यों नहीं लिया, फाइटोलका का नाम क्यों नहीं लिया, ग्लोबुलस गाबरा का नाम क्यों नहीं लिया, मैं एक दवा लाइकोपोडियम का नाम क्यों नहीं लिया, इग्निशिया का नाम क्यों नहीं लिया, लेकिन मैं एक दवा आपको बता रहा हूँ जो आपकी हेल्प कर दे, वो है कैलकेरिया कार्ब।
हाँ।
ये तजुर्बे की बात है, ये सबसे अच्छी दवा है।
बिल्कुल, हम हाँ, ये भी तो बात है।
सर ये मिलेंगी कहाँ सारी दवाएँ?
होम्योपैथिक स्टोर मैम कहीं भी जाइए, साठ रुपए की शीशी आती है और एक शीशी आपकी छः महीना चलेगी। साठ रुपए में छः महीने की दवा आपको मिल जाएगी और उसी बीच आप बिल्कुल ठीक हो जाएँगी। इससे सस्ता विकल्प 90.4 मेगाहर्ट्ज़ से सस्ता विकल्प आपको कोई नहीं दे सकता।
बिल्कुल, बहुत अच्छी बात कही है। हम उम्मीद करते हैं आपने जो भी प्रश्न पूछे उसका आपको वाजिब जवाब मिल गया होगा।
हाँ मैम एक रिक्वेस्ट थी, जो इन्होंने यूरिक एसिड के लिए फर्स्ट फर्स्ट बताई ना दवाई, वो रिपीट कर
ज़रूर।
हाँ वो बहुत ज़रूरी मैडम यूरिक एसिड की दवा है, हमारे सारे श्रोता लिख लें।
दे तब।
यूरिक एसिड की देखिए पहचान पहले देख लीजिए, छोटे जोड़ों में अगर दर्द होता है, सुबह उठे तो मुट्ठी नहीं बंद हो रही है, आपका जो ग्रेट टो है या ग्रेट थंब है यहाँ पे उभार आ गया है, तो वो यूरिक एसिड बढ़ने की स्थिति होती है। उसके लिए पहली वो, वो, हाँ मतलब क्या है ना, देखिए किसी चीज़ की शुरुआत होती है फिर वो क्रॉनिक होती है, तो हम हम शुरुआत में ही उसको ख़त्म कर दें।
वो प्रॉब्लम नहीं है मुझे सर, मुझे सिर्फ पैरों में ही दिक्कत है। जी जी।
Prevention is better than cure.
Sure, of course.
तो आप कोल्चिकम ऑटोमनेल थर्टी और अर्टिका यूरेंस थर्टी, यह दो दवा दिन में तीन बार पंद्रह दिन एक महीने तक ले लें, आपका यूरिक एसिड बिल्कुल ठीक हो जाएगा। साथ में पानी बहुत पिए।
थैंक यू कॉल करने के लिए।
Thank you, thank you so.
Thank you so much.
बाकी श्रोता भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं और देखिए जुड़ने लगे हैं। हेलो, हेलो, बहुत बहुत स्वागत है।
हेलो मैम।
आप तो बहुत छोटी सी हैं, क्या नाम है आपका?
मैम मेरा नाम दीपमाला है और मैं सर को भी नमस्ते। मैं सर से कुछ पूछ, एक प्रश्न पूछना चाहती
दीपमाला
नमस्कार मैम, बताइए।
जी।
हूँ। मैं कहना चाहती हूँ कि किसी के पैरों में अगर स्वेलिंग आ जाती है तो उसका उपचार क्या है डॉक्टर साहब, प्लीज़ बता दीजिए।
पैरों में अगर स्वेलिंग आ जाती है।
हाँ, आपने अच्छा विषय उठाया। विंटर्स आ रही, जाड़े आ रहे हैं, लोगों के पैर में सूजन आएगी।
जी।
देखिए, सूजन एक बड़ा विषय और बहुत बड़ा विषय होता है। पैरों में सूजन आ रही है तो इसको जो बेसिक हम बात बता रहे हैं, जब आपके कोई बीमारी नहीं है तो आपकी ग्रेविटेशनल एडेमा है। ग्रेविटेशनल एडेमा वो होता है कि सुबह आप जब सो के उठे तो बिल्कुल सूजन नहीं है, रात तक काम करते करते आपके पैरों में सूजन आ गई।
जी।
और यह बेसिकली होता है खून की कमी से।
जी।
जिसके पैर में सूजन होगी 90% केस में उनको अनीमिया होगा। तो अनीमिया दूर करने की, और हिंदुस्तान में और सब जगह महिलाओं में कमी हो जाती है हीमोग्लोबिन की, तो उसके लिए बहुत अच्छी दवा है फेरम मेटालिकम।
जी।
आप फेरम मेटालिकम 30 दो दो, दो दो बूंद दिन में 3 बार एक महीने तक ले लें, आप देखेंगे कि आपका पैरों की सूजन स्वेलिंग ख़त्म हो गई और हीमोग्लोबिन आपका बढ़ गया। अगर वो विषय नहीं है तो जैसे किडनी फेलियर होता है उसमें भी सूजन आ जाती है, लेकिन हम उस डिटेल में न जाके जो, जो आम तौर पे लोगों को होता है उसकी बात करें।
जी।
दूसरी चीज़ आ जाती है कि आप कि अगर खून की कमी नहीं है तब आपके सूजन है, तो उसके लिए आर्निका और बेलेडोना बहुत अच्छी दवा है।
जी।
आप आर्निका वन एम और बेलेडोना 200
जी सर। सर मैं आपसे एक और प्रश्न पूछना चाहती हूँ।
बताइए।
सर मैं अपने स्कूल में एक बार गिर गई थी तो मेरे हाथ में खून भी निकला पर उसकी नस बहुत दर्द करती है, तो उसका क्या उपचार है?
अच्छा, अंदर ही अंदर अंदरूनी दर्द।
इसके लिए आर्निका मैडम, इसके लिए भी आर्निका बहुत अच्छी दवा है। आप आर्निका वन एम पावर में दो दो बूंद दिन में 3 बार ले लें, 15 दिन में आपकी यह स्थिति ठीक हो जाएगी, आपका पेन खत्म हो जाएगा और आप अपने को सामान्य रूप से पाएंगे।
जी, thank you, thank you call करने के लिए।
Thank you sir.
बाकी श्रोता भी जुड़ सकते हैं शून्य पाँच दो दो चार सौ ग्यारह तैंतीस इक्यावन पर, और एक कॉलर हमारे साथ फिर से जुड़ने ला जा रहे हैं। हेलो,
हेलो नमस्ते मैम।
बहुत बहुत स्वागत है।
डॉक्टर सर को बहुत बहुत धन्यवाद।
अपना नाम बता दीजिए।
मालती बोल रहे हैं दुल्लापुर से।
मालती बोल रही हैं दुल्लापुर से। जी मालती जी, आ, क्या कहना चाहेंगे आप, कहिए।
मैम एक सवाल था।
जरूर पूछिए।
हमारे भतीजे हैं, उनके खाना खाने के बाद उल्टियाँ होने लगती हैं।
जी। कितना बड़ा भतीजा है आपका?
मैम सत्रह साल।
अच्छा सर, ये कब से हो रही है समस्या?
एक दो महीने हो गए हैं।
अच्छा, आप बताइए।
मैडम देखिए, उल्टी तो तुरंत रुक जाएगी, हम आपको दवा बता रहे हैं, लेकिन आप इसमें दो बातें कंसिडर कर लीजिएगा। पहली बात है, उनको लीवर में कोई दिक्कत तो नहीं है, तो लीवर में दिक्कत के लिए आप एक एल एफ टी करा लीजिए, लिवर फंक्शन टेस्ट चार सौ रुपये का होता है, वो करा लीजिए, उसमें आपका S G P T, S G O T और सीरम बिलिरुबिन आ जाएगा। एक बार आप उसको चेक कर लें। लेकिन जो आपने बात उठाई कि उल्टी आ रही है तो कैसे रोके खाने के बाद, तो इसकी बहुत अच्छी दवा homeopathy में इपिका, हाँ
इपिका, मा, मालती आप लिख लेंगी कहीं पे या रिकॉर्ड कर लेंगी?
जी मैम रिकॉर्ड कर रहे हैं।
जी
हाँ इपिका वन एम, इसकी आप दो दो बूंद तीन दिन में तीन बार भैया को दे दीजिए, आप देखेंगे कि उनका वॉमिटिंग रुक गया। और अगर फिर ये परसिस्ट करे तो किसी कुशल चिकित्सक से इसका पूरा चेकअप करा लें, लेकिन इपिका से रुक जाएगा। और यहाँ पे मैं एक बात और मैं विषय को विषय से जोड़ के, देखिए एक बहुत ज़रूरी चीज़ होती है हम लोग के जीवन में, वो होती है फास्टिंग,
ज़रूर ज़रूर बताइए। हाँ, व्रत रखना।
व्रत रखना, किसी भी रूप में हो। हम लोग तो धार्मिक मान्यताओं के आधार पर रख लेते हैं, लेकिन भगवान सबके लिए अच्छा ही करता है, तो ये कहीं ना कहीं फास्टिंग बहुत ज़रूरी चीज़ है। इसमें दो तरह की फास्टिंग होती है मैम,
जी।
और सर
एक तो वो हो,
हाँ, नींद भी आती है इनको।
नींद भी आती है।
हाँ तो कहीं ना कहीं मैम लीवर का डिरेंजमेंट है।
नींद बहुत आती है।
जब लीवर की वीकनेस होती है तो आपको वीकनेस आती है, क्योंकि liver is the source of energy in our body.
अच्छा।
Liver में 400 फंक्शन होते हैं, जिसमें ग्लाइकोजिनोलिसिस, ग्लाइकोलिसिस, ग्लाइकोजिनेसिस, ये सारे फंक्शन लीवर में होते हैं।
हम्म।
तो उनका लीवर को आप जरूर एक एल एफ टी करा लें, चार सौ तीन सौ रुपये की जांच है, उससे आपको बहुत लाभ मिल जाएगा।
मालती आप समझ रही हैं ना, शायद उनको कोई लिवर की परेशानी है, क्योंकि ये जो आपने लक्षण बताए हैं, खाने के बाद उल्टी आना और कमज़ोरी सा और बहुत नींद आती है, तो एक बार वो टेस्ट अगर आप करा लेंगे ना तो अच्छा रहेगा, जिस तरीके से डॉक्टर साहब ने बताया है, ठीक है? और बाकी वो दवाइयाँ तो बता ही रहे हैं।
दवा आप इपिका दे दीजिए। और मैं और सारे श्रोताओं की जानकारी के लिए, फास्टिंग दो तरह की होती है, एक होती है वो जो फास्टिंग हम लोग करते हैं, और एक वो होती है जो इंटरमिटेंट फास्टिंग होती है।
जी। जी।
ये नया कंसेप्ट है मैम।
जी। हम थोड़ा सा अच्छे से बताइए, हम समझ नहीं पा रहे।
इंटरमिटेंट फास्टिंग मैम, अब देखिए अगर जैसे आप पूरे दिन के लिए व्रत रखते हैं तो क्या होता है, जो आपका बॉडी का इम्यून सिस्टम होता है वो आपके जो कैंसर बनने वाले सेल्स होते हैं उनको ख़त्म कर देता है, अगर आप निर्जल व्रत रख पाएँ पानी पिए बिना।
जी। पानी पिए बिना व्रत।
हाँ, तो आपका जो है, जो बॉडी का इम्यून सिस्टम है वो उतने समय में आपके सारे जो हार्मफुल टॉक्सिक सेल्स हैं उन सबको ख़त्म कर देगा।
अच्छा।
और अगर आप वो नहीं रख सकते हैं तो आप इंटरमिटेंट फास्टिंग करिए। इंटरमिटेंट फास्टिंग का मतलब होता है, जिसे आजकल आदत हो गई है हर दो घंटे दो घंटे पे खाना है, आप केवल दो टाइम खाना खाइए और कुछ ना खाइए।
हाँ।
जैसे थोड़ी देर में साहब सुबह से बैठे तो सुबह खाना खाया, उसके बाद फिर 12 बजे, अगर जल्दी खाना खाने वाले लोग हैं या नाश्ता, सुबह नाश्ता करा, फिर 12 बजे खाना खाया, फिर 4 बजे फिर नाश्ता करा, फिर जो है 6 बजे कुछ खाने को मिल गया, उसके बाद फिर 10 बजे दस दस बजे खाया, और उसके बाद भी रात में फ्रिज ढूंढ रहे हैं कुछ बचा हुआ मिल जाए।
हम्म। चार मील जनरली लेते हैं और बीच बीच में कुछ ना।
<laughs> तो ये जो कंडीशन है ये आपके लिए बॉडी की टॉक्सिसिटी के लिए बहुत घातक है।
दो टाइम खाना खाएँ, वो भी सुबह दस बजे और सात बजे, बीच में बारह घंटा कुछ ना खाएँ, तो आपका बॉडी स्वयं हार्मफुल चीज़ों को डिटॉक्स कर देगा।
बहुत अच्छी बात बताई। कॉलर जुड़े हमारे साथ। हेलो। हेलो, आपकी आवाज़ नहीं आ रही है। हेलो।
हेलो।
हाँ, बहुत बहुत स्वागत है, अपना नाम बताइए।
जी मैम नाम है श्याम नारायण मिश्रा मेरा।
थोड़ा सा अपना माउथ पीस थोड़ा सा सही करेंगे अपना, आवाज़ हल्की आ रही है। जी श्याम जी, हाँ प्रश्न पूछिए।
श्याम नारायण मिश्रा नाम। जी एक्सीडेंट मैम हो गया था मेरा अभी।
जी जी।
तो सर ऐसा है वो काफ़ी स्क्रैच आ गया मुँह पे तो उसके लिए सर कोई दवा चाहिए।
हाँ मैं समझ गया आपकी बात। आपके जो एक्सीडेंट हुआ है इनके मैम, उसके बाद इनके मार्क्स आ गए।
अच्छा।
बहुत लोग इससे चिंतित होंगे और यहाँ पे तीन बातों में मैं इस सवाल का जवाब दूंगा।
हाँ।
एक तो भाई साहब के जो स्क्रैचेस आ गए एक्सीडेंट के बाद से स्कार आ गए। स्कार दो तरह के हो गए, एक तो हो गया निशान, एक हो गया गड्ढे।
हाँ। निशान, गड्ढे, हाँ।
भाई कहीं पे स्टिचिंग हुई,
हाँ।
गड्ढे नहीं है सर मुँह पे लेकिन वो सर अभी मतलब जब भरा नहीं है।
हाँ वही चीज़, मतलब गड्ढे का मतलब कि वहाँ पे स्क्रैच है, स्किन का टिश्यू का लॉस है।
हम्म हम्म।
उसकी भाई साहब बहुत अच्छी दवा है सैलिसिया। आप नोट कर लीजिए, सैलिसिया थर्टी पावर में दो दो बूंद दिन में तीन बार लीजिए। यह आपको उस स्थिति में लाभ दे देगी जब आपके टिश्यू का लॉस हो गया, लाइन या स्क्रैच आ गया है।
हम्म हम्म।
दूसरा, वो महिलाओं को बहुत लाभ दे देगी जिनके फेस पोर बहुत ज़्यादा हैं, जिनके गड्ढे हैं, मुहासों के गड्ढे या फिर फेस पोर बहुत चौड़े चौड़े।
हाँ, मुहासों के गड्ढे हो जाते हैं या क्या है, हो जाते हैं जी।
और तीसरी उन स्थिति में लाभ दे देगी जिनको बर्थ मार्क्स हैं।
जी।
और चौथा उस स्थिति में लाभ दे देगी जिनको आफ्टर प्रेगनेंसी स्ट्रेच मार्क्स हो गए।
स्ट्रेच मार्क्स में, स्ट्रेच मार्क्स भी सही हो जाते हैं।
साइलिसिया बिल्कुल निश्चित रूप से साइलिसिया और थायोसिनामनम दो ऐसी दवाएं हैं जो आपके स्ट्रेच मार्क्स को छः महीना लगातार दवा के सेवन पर ठीक कर देंगी।
अच्छा।
बहुत सी महिलाएं इससे बहुत परेशान और हताश रहती हैं, तो वो या फिर कोई बच्चा जिसकी हाइट तुरंत अचानक बढ़ गई हो, या फिर आप जिम जाते हो और आपने मसल्स बहुत जल्दी बना ली हो, तो उनसे आप सबके ये स्ट्रेच मार्क्स आ जाएंगे।
हाँ।
तो साइलिसिया और थायोसिनामनम बहुत अच्छी दवा है।
स्ट्रेच मार्क्स।
और भाई साहब ने जो सवाल उठाया है उसकी दवा भी साइलिसिया है। और अगर आपकी चोट के बाद या दानों के बाद पिगमेंटेशन वाले निशान हो गए, धब्बे हो गए हैं, तो homeopathy में दवा काली ब्रोमेटम है।
जी।
आप काली ब्रोम थर्टी दो दो बूंद दिन में तीन बार ले लें। उस स्थिति में आपका जो स्पॉट्स हैं मुहासों के या किसी भी चोट के निशान के, वह भी खत्म हो जाए।
जी। जी श्याम जी, तो लगाने के लिए कुछ चेहरा पे
लगाने से कुछ नहीं होगा श्याम जी, आप चार हजार का ट्यूब लगा लीजिए, आप ठीक नहीं कर पाएंगे अपने को। हम जो जानकारी दे रहे हैं आप उसका लाभ ले लीजिए।
वो दवाई ही ज़्यादा फायदे करेगी। ठीक है श्याम जी?
हाँ भाई, दो दो बूंद दिन में अगर सुबह शाम ले लें या तीन बार ले लें तो और अच्छा।
जी, करके देखिए, ठीक हो जाएंगे आप।
करके देखिए, बताइएगा हम लोगों को।
बिल्कुल बिल्कुल, थैंक यू. और अब एक और कॉलर जुड़ रहे हैं, उनसे बात करते हैं। हेलो।
हेलो
नमस्कार।
बहुत बहुत स्वागत है आपका, अपना नाम बताइए।
आर्यन तिवारी बोल रहे हैं और डॉक्टर साहब को बहुत नमस्कार। डॉक्टर साहब आज दिखाई नहीं दे रहे हैं, केवल सुनाई दे रहे हैं।
धन्यवाद सर।
बहुत अच्छा किया जो आ गए आज।
नहीं, हम दिखाई भी दे रहे हैं अभी मैडम के माध्यम से यूट्यूब डॉक्टर उमंग खन्ना, आप लॉग इन कर लें D R U M A N G K H A double N A YouTube पर तो लाइव भी हैं हम लोग इस
बहुत ji.
लाइव भी चल रहा है।
समय, दो तरह से लाइव चल रहा है।
नहीं, हम तो बहुत दूर दूर का दर्शन टेलीविज़न पे आपको देखते रहते हैं अक्सर।
बताइए तिवारी जी।
<laughs> दूरदर्शन पर भी देख चुके हैं आपको। जी।
नहीं नहीं तिवारी जी,
बहुत बहुत आते हैं, अक्सर आते हैं और बहुत अच्छा रहता है।
जी।
सर सर
और डॉक्टर साहब, ये ठंड का आ गया है, ठंड का मौसम आ गया है, लोग अभी अधकचरे कपड़े पहन रहे हैं, कुछ सुबह शाम ठंड हो रही है, तो इसमें ब्रोंकाइटिस होने के चांसेस होते हैं।
जी। हम्म।
और एक बीमारी और है ब्रोंकाइटिस से मिलता जुलता हुआ, मैं भूल रहा हूँ, टी से शुरू होता है,
निमोनिया।
उसका अंग्रेजी में क्या, हाँ निमोनिया, हाँ निमोनिया, यस।
जी।
तो इन दोनों में फर्क क्या है?
हाँ, बहुत अच्छी बात कही। देखिए, ब्रोंकाइटिस केवल लंग्स की सूजन होती है, मैं दोनों के बारे में बता रहा हूँ। वास्तव में क्या है ना, आपको आज के दौर में सजग रहना चाहिए और तिवारी जी ने बहुत सही बात उठाई है, मैं दोनों विषयों को उठाता हूँ।
जी
ब्रोंकाइटिस होता है आपका जो, जब आप सांस लेते हैं तो जो आपकी सांस की नली से हवा जाती है आपके लंग्स तक, उसके बीच में ब्रोंकस उस हवा को ले जाता है, यानी कि जो मोटी नली होती है ट्रैकिया के नीचे, जो आपको गले में दिखती है वो हो गई ट्रैकिया, और ट्रैकिया के नीचे होते हैं ब्रोंकस। उनमें जब सूजन आ जाती है, केवल सूजन, आप बात पे गौर कीजिएगा तिवारी जी, केवल सूजन आ जाती है उसको ब्रोंकस कहते हैं, ब्रोंकाइटिस।
जी जी जी।
और जब इस ब्रोंकाइटिस होने के बाद या उसके बिना भी आपके लंग्स का basic part alveoli, air sacs, जो आखिरी पार्ट होता है जहां पे ब्लड से ऑक्सीजन का एक्सचेंज होता है एयर के माध्यम से, वहां पर जब पस का फॉर्मेशन हो जाता है।
जी जी।
ब्रोंकाइटिस एक एलर्जी है, लेकिन निमोनिया एक इन्फेक्शन है। जब आपका फंजाई, बैक्टीरिया या वायरस किसी भी माध्यम से आपके जो एयर सैक्स होते हैं, last part of the lungs होते हैं, मूल मूल जो आखिरी कंपोनेंट होता है, उसमें जब पस फॉर्मेशन हो जाता है तो उसको लंग का इन्फेक्शन यानी कि न्यूमोनिया कहते हैं।
जी जी
उस स्थिति में ऑक्सीजन आपके ब्लड से एक्सचेंज नहीं कर पाते हैं और आपको सीने में भारीपन, कसाव, दर्द वहां महसूस होने लगता है।
जी जी
और ब्रोंकाइटिस में आपको सांस लेने में थोड़ी सी दिक्कत होती है, बेसिक फर्क है। ब्रोंकाइटिस केवल इन्फ्लेमेशन ऑफ द ब्रोंकस है और न्यूमोनिया आपका इन्फेक्शन ऑफ द लंग्स है। न्यूमोनिया ज़्यादा खतरनाक स्थिति होती है, ब्रोंकाइटिस मोर मैनेजेबल कंडीशन होती है।
बहुत अच्छा, बहुत अच्छी तरह समझाया।
क्लियर हो गया डॉक्टर साहब।
जी।
ये बताइए इस सीज़न में बचे रहने का इन बीमारियों से बचे रहने के लिए क्या करना चाहिए?
क्या करना चाहिए?
सर, मैं एक दवा आपको बता रहा हूँ, थोड़ी सी महँगी शीशी है, दो सौ साठ रुपए की, लेकिन आप घर ले आइए, जान है तो जहान है। दवा का नाम है इचनेशिया ऑगस्टिफोलिया।
अच्छा इन फिर से बोल दीजिए नोट कर रहा हूँ।
इचिनेशिया, हमारे सारे दोस्त नोट कर लें। बहुत आप लोगों के बहुत लोग हैं जो कहें हमारा बच्चा हमेशा बीमार रहता है, मौसम बदला उसको नज़ला हो गया, मौसम बदला उसको बुखार आ गया, मौसम बदला उसको ठंडक लग गई। तो इस सारी आपके कष्टों का निदान और आपके मेहनत के पैसे को बचाने का उपाय है इचिनेशिया। दो सौ साठ रुपए की शीशी होती है, आप इचिनेशिया वन एक्स पावर में या मदर टिंचर ले लें। अगर आप मदर टिंचर ले रहे हैं लिक्विड फॉर्म में तो दस बूंद सुबह शाम आप ले लें, घर के बुजुर्गों को दे दें और बच्चों को दे दें। और अगर आप टैबलेट में वन एक्स फॉर्म में ले रहे हैं तो एक एक टैबलेट सुबह शाम दे दें, आपका इम्यूनिटी मजबूत हो जाएगी और इम्यूनिटी मजबूत हो जाएगी तो आपको बीमारी नहीं होगी। और यहाँ तिवारी जी एक जानकारी और दे दें, आप बहुत तथ्य वाले सवाल पूछते हैं हमेशा, वो ये है कि
जी।
जी।
जो ब्रोंकाइटिस होता है वो जवान लोगों को ज़्यादा होता है और जो निमोनिया होता है वो दो साल से कम के बच्चों और पैंसठ साल से ज़्यादा बुजुर्ग आदमी को ज़्यादा होता है।
जी।
जी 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 जी। ये डॉक्टर साहब इस सीज़न में हम लोगों को केला दही वगैरह खाना चाहिए या नहीं करना चाहिए?
नहीं, खाइए सब, लेकिन अपने को बचा के खाइए। जैसे जहाँ तक दही का विषय है उसमें गरम मसाला डाल लीजिए,
अच्छा, कुछ हाँ, जीरा भुना या इस टाइप का।
हाँ जीरा भुना, इस तरह की गर्म चीज़ें डाल लीजिए, उसकी तासीर गर्म होगी, रात में ना खाइए दिन में खाइए, और फ्रिज का निकाला हुआ ना खाइए।
जी।
भाई आपको पता है कि आपको दस बजे खाना खाना है, सात बजे जब बच्चों को तैयार करने के लिए स्कूल के लिए उठे, उसी समय सारे सारे सामान को, मैं कहता हूँ सारे खाने के सामान को फ्रिज से निकाल के डाइनिंग टेबल पे रख दीजिए।
जी, और केला केला?
केला खाइए, केला में कोई बुराई नहीं। बस क्या है कि यहाँ मैं फिर एक बात कहूँगा तिवारी जी, अब मैं यहाँ थोड़ा साफ कहेंगे आध्यात्मिक हो रहा हूँ, लेकिन मैं आपको वो जानकारी देना चाहता हूँ ये 90.4 मेगाहर्ट्ज़ के माध्यम से जो आपके जीवन में काम आए।
<laughs> जी।
जी जी ज़रूर।
एक बात यह है कि मैं बड़ी बड़ी बातें करके यहाँ चले जाऊँ, बड़े बड़े नाम बता जाऊँ। एक चीज़ होती है, मैं पढ़ रहा था, भूत शुद्धि।
जी जी।
भूत शुद्धि होती है, आप भी इसके बारे में जानते होंगे, मुझे पता है। तो इसमें फाइव कंपोनेंट्स का आप जीवन में सेवन जरूर करिए।
हम्म
पहला हो गया जल, हमने आपको बता दिया कि तांबे के पानी में पीजिए और उसका रखा हुआ पीजिए।
हम्म
जल के बारे में बता दूं, जल की मेमोरी होती है, वाटर की मेमोरी होती है, साइंस ने प्रूव करा, आप गूगल कर लीजिएगा। तो उसके बाद वो उसको ठहरा पानी, जैसे कुएँ का पानी क्यों अच्छा होता है, क्योंकि वो गुलाई का होता है,
हम्म हम्म।
हम्म।
तो कुएँ के पानी आपको शीतलता देता है। तो पहला हो गया पानी, आप तांबे के लोटे में रखा हुआ पानी पिए ताकि वो स्टेबल होके आपके शरीर में जाए। दूसरा हो गया धूप।
धूप।
धूप ही एक ऐसी चीज है जिसको मानवता तक दूषित नहीं कर पाई है।
जी।
धूप आज भी अपने प्योर फॉर्म में, तो थोड़ी देर देखिए धूप जरूर लीजिए।
जी।
आजकल लोग अपार्टमेंट में रहते हैं, जो ज़्यादा पैसा खर्च करे उनको तो धूप वाला घर मिल जाता है, जो बेचारे कम पैसा खर्च करे उन्हें उल्टी साइड वाला मिलता है।
हाँ। पीछे की तरफ का, हाँ।
तो सन आपको जरूर लेना है और अपने बच्चों को भी दिलवाएं, या जो फ़ोन वाली, मोबाइल फ़ोन वाली मानसिकता है, इससे अलग धूप होती है।
बिल्कुल।
तो दूसरा हो गया धूप, तीसरा हो गया आकाश। थोड़ी देर आप स्काई के तर, तरफ़ ज़रूर देखें, क्योंकि वहाँ से स्टार्स और तमाम माध्यमों से बहुत सी एनर्जी इस धरती की तरफ़ आ रही है, जो शायद मेरा मानना अभी तक अनडिस्कवरेबल है, लेकिन धीरे धीरे डिस्कवर हो रही है।
जी।
तो ये तीन चीज़ें हो गई। चौथी चीज़ हो गई सांस, ब्रीद, एयर।
जी।
गहरी साँसें लेना हम लोग भूल गए। आजकल दिमाग गहरा चलाते हैं लेकिन साँसें गहरी नहीं लेते।
जी।
जी जी।
तो आप इन चीज़ों, हाँ
लंबी लंबी साँसें।
लंबी लंबी साँसें।
बस। और पांचवी चीज़ जो है वो मिट्टी।
हाँ।
हमें मिट्टी से बने, मिट्टी में मिल जाना है, जिस भी रूप से मिले, लेकिन जाना मिट्टी में ही है। तो हम लोग मिट्टी से अपने नाते को तोड़ दिए हैं।
जी।
तो थोड़ा सा सुबह टहलें, नंगे पैर टहलें, आपका एक्यूप्रेशर भी होगा, घास आपके पैर में चुभेगी तो डायबिटीज़ का माना जाता है बहुत अच्छा साधन है बचने का कि आप चलें।
जी। जी।
और यहाँ पे मैं बता दूँ तिवारी जी, डायबिटीज़ जो कि हिंदुस्तान की सबसे बड़ी बीमारी है, इसको रोकने का सिर्फ एक एक तरीका है और वह है चलना। जब आप चलते हैं तो आपकी आंतें रेगुलेट होती हैं और जब आपकी इंटेस्टाइन रेगुलेट होती है तो आपके पेनक्रियास से इंसुलिन सिक्रीट होता है।
जी।
अगर आप चलेंगे नहीं तो धीरे धीरे पेनक्रियास ग्लैंड का जो 10 परसेंट हिस्सा है आइलेट्स ऑफ लैंगरहंस, वो शिथिल हो जाएगा, निष्क्रिय हो जाएगा और आप उसके बाद दोबारा जो है वह आपको टेबलेट और इंसुलिन पे ही जीवन भर रहना पड़ेगा। तो मैं डरा भी रहा हूँ आपको, इसलिए वॉक जरूर करें।
जी।
और
नहीं नहीं, बहुत ज़रूरी चीज़ आप बता रहे हैं डॉक्टर साहब, आप तो क्या कहें, आपकी वाणी में सरस्वती है, आप जो बोलते हैं वो एकदम सही होता है।
वाओ! बहुत अच्छी बात आपने कही है।
अरे सब सब भगवान की कृपा है, हम लोग तो सब उनके आ, हमारे तो ये पांच चीजें तिवारी जी आप और तमाम श्रोता हमारे ध्यान रखें।
जी। Thank you ji, Tiwari ji. अब हम और कॉल नहीं रिसीव करेंगे। डॉक्टर उमंग खन्ना जी का नंबर आप नोट कर लीजिए। अगर कोई भी प्रश्न आपको पूछना है तो डॉक्टर उमंग खन्ना जी का आप नंबर नोट कर लीजिए। नंबर है nine four one five seven eight six three eight zero, चौरानवे पंद्रह अठहत्तर तिरसठ अस्सी, है ना? Nine four one five seven eight six three eight zero.
यह नंबर आप लोगों के लिए साथियों जीवन भर काम आएगा 90.4 मेगाहर्ट्ज़ सीएमएस कम्युनिटी रेडियो के माध्यम से चौरानवे पंद्रह सात सौ छियासी तीन सौ अस्सी, nine four one five seven eight six three eight zero. इसको
एक मिनट में वैसे आप अगर टाइफाइड के बारे में कुछ बता पाए तो ज़रूर बता दीजिए।
मैं मैं बिल्कुल टाइफाइड इस समय बहुत ज़्यादा फैला हुआ है और टाइफाइड के बारे में भी हम आपको बता दें साथियों, यह वाटर बार्न डिजीज़ है, सैल्मोनेला टाइफाई नाम के बैक्टीरिया से होता है और यह बहुत समस्या देता है। तो टाइफाइड में देखिए क्या होता है, जब किसी को टाइफाइड की दिक्कत है तो वो खाना हल्का खाए, सारी सब्जियां आप लोग इस समय बहुत धो के बनाएं, सब्जियों को बहुत अच्छे से वॉश कर लें और तब उसको खाएं।
जी।
और टाइफाइड का बुखार मैं बता दूं, क्योंकि बुखार आता है तो आप लोग सोचते हैं कौन सा बुखार कब हो सकता है।
जी।
टाइफाइड का बुखार रात में चढ़ता है, शाम से चढ़ना शुरू होता है और सुबह 11 बजे तक रहता है और 11 बजे उतर जाता है।
जी।
यह बहुत हाई ग्रेड होता है, 103 104। जब टाइफाइड आपको होता है तो आपके पेट में दर्द होता है और आपके पसीने में बदबू आती है सड़े अंडे जैसी।
ओह।
तो अगर यह सिम्टम आप पाएँ, हाई ग्रेड फीवर जो रात में बढ़ रहा हो और सुबह उतर जाता हो, आपके शरीर से बदबू आ रही हो, आपके पसीने से बदबू आ रही हो, आपके डिस्चार्जेस से बदबू आ रही हो, तो आप समझ लीजिए हो सकता है आपको टाइफाइड हो। एक इसका विडाल फॉर टाइफाइड करा लें और विडाल से अच्छा कार टेस्ट होता है टाइफाइड का, वो करा लें, आपको एक दिन में क्लियर हो जाएगा आपको टाइफाइड है। और टाइफाइड है तो तुरंत कुशल चिकित्सक से मिलकर एंटीबायोटिक लें, वो पाँच सात बारह दिन का अपने हिसाब से आपको कोर्स चलाएगा और आप ठीक हो जाएंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद। और डॉक्टर साहब एक बार फिर बीच में ज़रूर आप आइएगा क्योंकि बहुत ज़्यादा सवाल रहते हैं एंड uh, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। ज़्यादा समय नहीं है, हम बस आपको धन्यवाद देना चाहेंगे कि आपने अपने बेशकीमती समय में से कुछ वक्त हमें दिया।
मैं धन्यवाद देना चाहूँगा पुनः एक बार आदरणीय श्री जगदीश गांधी जी को, जिनके माध्यम से इतना अच्छा माध्यम उन्होंने तैयार करा है आपके बीच जानकारी पहुंचाने का। मैं वास्तव में उनका साधुवाद, वंदन, अभिनंदन करना चाहूँगा।
बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
और डॉक्टर उमंग खन्ना जी का एक बार नंबर फिर से आप हम बताना चाहेंगे, nine four one five seven eight six three eight zero. इस पर आप व्हाट्सएप करके या डॉक्टर साहब के पास अगर समय हुआ तो उनसे बात करके आप अपनी समस्या का समाधान कर सकते हैं। और बाकी हम अपने सजीव फोन इन कार्यक्रम में फिर एक बार जरूर लेकर आएंगे। हम कॉल नहीं रिसीव कर पाएंगे, सॉरी। और इजाजत दीजिए अपनी दोस्त शोभा को। सुनते रहिए 90.4 सीएमएस कम्युनिटी रेडियो। नमस्कार।